स्वागत है फ्रेंड्स आप सभी का इम टेक्नो चैनल में और आज डियाडियो चेप्टर नाइम के जो इस्टोनोग्राफर ग्रेड सेकिंड और एड्मिनिस्ट्री असिस्टेंट और स्टोर असिस्टेंट की जो पोस्ट आई है उससे रिलेटिव में कुछ क्वेशन लेके संबनित रहेंगे तो फ्रेंड्स मैं क्वेशन रिलेज करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेश्ट अगर आप चैनल पर नए यूजर है तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए और सामने बेल आइकन जरूर दबा लीजिए ताकि मेरी आने वाली नैस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके तो आएए शुरू करते हैं फ्रेंड्स क्वेश्टन फर्स्ट क्वेश्टन है फ्रेंड्स विच अमोंग दा गिवन इस दा सेकेंड लेगेश्ट स्कोर अप गलोबल एनर्जी यानि कि इसमें पूछा गया है निमन लिखित में से कौ इसमें पूछा गया है कि इसमें पूछा गया है कि इसमें पूछा गया है सिर्का का रसाइनिंग नाम पूछा गया है कि रसाइनिंग नाम क्या होता है तो सिर्का का जो रसाइनिंग नाम है वो acetic acid है, यानि कि इसमें correct answer option D हो जागा, acetic acid को ही सिरका का रशानी नाम कहा जाता है next question, plague is concerned by, यानि कि friends इसमें पूछा गया है कि plague जो होता है, वो किसके कारण होता है तो plague friends bacteria के कारण होता है, तो इसमें correct answer option B हो जागा कि bacteria कारण ही plague रोग होता है नेक्स्ट क्वेश्यन फ्रेंड, वेल्ड नॉर्मल ब्लेड प्रेशर गज़े एक सोबीच ऑल घ्र करेक्वमारों कि तो इसमें च्राओं पूछा गया है कि कि दिये गए खत पतवारों में से कौन सा ओदुदिक अब सिष्टों से होने वाला जल परदुषण की जाँच के लिए उपयोगी पाया जाता है यानि कि फ्रेंट्स इसमें पुछा गया है कि जो जल परदुषण की जाँच के लिए उपयोगी पाया जाता है ओदुदिक प कुम्भी का प्रियोग किया जाता है next question है friend the come only use coolant in refrigerator इस यानि के friend से इसमें पूछा गया है कि refrigerator यानि कि fridge fridge पर आम तोर में जो इस्तिमाल होने वाला coolant है जो कि fridge को अंदर से ठंडा करता है तो वो किस coolant के कारण ठंडा करता तो fringe जो होता है friend एक फ्रीन गैस होती है जिसके करण हो फ्रीज को अंदर से ठंडा करता तो उसे कूलेंट के रूप में इस्तिमाल किया जाता तो उसमें correct answer option C हो जाएगा फ्रीन next question है friend the acid store in battery is यानि कि friend से इसमें पूछागा जो battery होती है उसके अंदर कौन सा acid पाया जाता तो battery के अंदर friend समय सा sulfuric acid पाया जाता तो उसमें correct answer option भी हो जाएगा कि battery के अंदर sulfuric acid पाया जाता है next question है friend a person having AB group blood can donate blood to a person having यानि friend से इसमें पूछागा है कि AB group का जो blood रखने वाला भ्यक्ति होता है वो किसको रख्तदान कर सकता है अपना रख्त किसको दे सकता है तो AB group वाला blood group वाला भ्यक्ति AB समय यानि कि AB group को ही अपना blood रख्तदान कर सकता है तो उसमें correct answer option A हो जाएगा कि AB group वाला AB group को ही रख्तदान कर सकता है नेक्स्ट क्वेशन है फ्रेंड आन्वांसिक सामगरी जिसमें किसी जीव के विकास और अस्तित्वक के लिए आवश्यक सभी जानकारी होती है तो इसमें correct answer option D है फ्रेंड यानि कि D-oxy-ribonucleic जो acid होता है उसी के अंदर आन्वांसिक सामगरी जीव विकास और अस्तित्वक क अवश्यक जानकारी उपलब दोती है तो इसमें correct answer option D हो जागा फ्रेंड next question है फ्रेंड marketing communication has the objective of यानि कि friends इसमें पूछा गया है marketing communication जो हता है उसका उदेश्य क्या होता है marketing communication का उदेश्य होता है जागुता पैदा करना और उतेज़क क्रिया करना यानि कि इसमें correct answer option A b दोन answer option C है next question friend बहुतिक वितरण में कौन सी गतिविदियां सामिल है यानि कि friends से समें पुछा गया जो basic activities है यानि कि निमन में से basic activities कि कौन-कौन सी है इसमें simple सी यह पुछा गया तो इसमें correct answer option D है यानि कि sale force costing भी है retail राजूजिंग भी और customer service भी basic activities है तो इसमें correct answer option D हो जागा next question friends आप reasoning से सम्मंदित पूछा गया है निमन लिखित आरेक मैं से एक संयुक्त तिरकोन वर्ग और विरत दिखाया गया है जो करमस इस प्रकार है सहरी परतिबासाली और चात्रों से परतिबंद करता है तो अब पूछा गया है कि निमन लिखित चितर में A और G तक का छेतर जो है A और G तक का छेतर जो है वो सहरी और चात्रों से परतिबंद करता है यानि कि सहरी से और चात्रों से परतिबंद करता है परतिवासाली के अंदर गत नहीं आता लेकिन A और G उसके अंतर गत आता तो इसमें correct answer option A हो जाएगा यानि कि D answer correct है next question है friend in question select the missing number from the giving response यानि कि friends इसमें पूचा गया है कि नीचे दी गई है जो परतिक लिया यानि कि चित्तर जो फिगर दिया गया है उसमें से लापता आंक को खोज निकाले यानि कि ग्यात कीजिए चैन कीजिए ग्यात कीजिए तो इसमें correct answer option A हो जाएगा friend कि यानि कि लापत फाइब correct answer निकला जाएगा तो इसमें correct answer option A हो जाएगा next question friend it was a Thursday on 1st April what day was it on 28th zone of the same year यानि कि friend से इसमें पूचा गया है कि 1 April को अगर मंगलवार था तो उसी वर्स के 28th zone को कौन सा दिन था एक अप्रेल को अगर मंगलवार था तो 28th zone को उसी वर्स के 28th zone को friend सनिवार होगा तो इसमें correct answer option B हो जाएगा next question friend in question select the missing number from the giving response यानि कि friend से इसमें पूचा गया कि दिये गया परतिक्रिया यानि कि चित फिगर में से लापता संख्या का chain करें तो मैं आपको example भी सामने दिख आंसर निकलेगा किस टाइप से निकल रहा मैं आपको figure में भी दिखा रहा हूं सामने side में तो आप figure में भी देख लीजेगी किस टाइप से इसका correct answer option 834 निकल रहा है next question friends in question select the missing number from the giving response प्रसनों में दी गई प्रति लिगता में लापता संख्या का chain करें यानि कि friend से मैं इसका correct answer निकलेगा तो इसमें correct answer option B है friends यानि कि 489 यानि कि 499 इसका correct answer हो जागा तो option B इसमें है next question है friends पूछा गया प्रसन में दिये गए विकल्प में संबने सब्द 68 संख्या को चुनिये या मैं आपको side में figure में भी दिखा दूँगा कि ये question किस type से solve होगा तो आप देख आपकार JKL 33 इस परकार से निकलेगा जो कि आप figure में देखी रहे हैं तो इसमें correct answer option B हो जागा friend कि इसका JKL 33 हो जाएगा next question है friends पूछा गया है कि दिये गए विकल्पों में से सब्द का chain करो जिससे दिये गए सब्द के अक्षों का उप्यों करके नहीं बनाया जा सकता य उससे नहीं बनाया जा सकता तो इससे friends हम जो यह प्यसिक है प्यसिक उसका नहीं बना सकते तो इसमें correct answer option C हो जाएगा कि दिये गए word में से हम प्यसिक सब्द को नहीं बना सकते तो इसमें correct answer option C हो जाएगा next question friend पूछा गया सुमन ने एक लड़के की और इस सारा किया और कह कि वो मेरी मा की कलोती बेटी का पती है तो लड़का सुमन के चचरे भाई से कैसे संबंदित है इसमें पूछा गया कि लड़का सुमन के चचरे भाई से कैसे संबंदित है फिगर में मैं आपको दिखा दूँगा friends कि कैसे question को solve होगा यह question तो इसमें जो correct answer है वो हो जाएग बर्दर इन लोग यानि की correct answer option भी हो जाएगा कि वो जो लड़का है सुमन के चचरे भाई से बर्दर इन लोग के संबंदित है तो इसमें पूछा गया which of the following is not a part of storage in computer इसमें पूछा गया friends की जो computer का storage है या इनके बंदार हिससा है इन में से कौन सा पार्ट उसका नहीं है computer storage का कौन सा पार्ट नहीं है तो प्लाटर जो है ये friends ये computer storage का पार्ट नहीं है तो इसमें correct answer option नहीं हो जागा बाकी सब ये computer storage के पार्ट है तो इसमें correct answer option ये हो जागा next question friend पूछा गया किसी दस्तावेद पर उपियो करता द्वारा निर्दिष्ट नाम को कहा जाता यानि के friends इसमें पूछा गया है कि document यानि कि document को जिसमें रखा जाता है उसको किस नाम से निर्दरसित किया जाता तो उसको file के नाम से निर्दरसित किया जाता friend जिनमें document को र मोनिटर होता हुग इस प्रकार का उपकरन है तो कंप्यूटर का मोनिटर फ्रेंड्स आउट्पूट उपकरन है तो उसमा correct answer option भी हो जाएगा कि कंप्यूटर का मोनिटर आउट्पूट उपकरन है next question friend this is the part of the computer system that one connector touch यानि कि फ्रेंड्स इसमा पुछा गया कि computer का system का कौम सा हिस्सा है जिसे हम छू नहीं सकते तो software ऐसा है फ्रेंड्स इसको हम छू नहीं सकते सिर्प देख सकते हैं या use कर सकते हैं तो उसमा correct answer option D हो जाएगा कि computer का software system है उसको हम छू नहीं सकते है next question friend bit standard 4 यानि कि पूछा गया कि bit क्या है तो इस question का answer आप लोग मुझे ये comment करके बताना friends और इस question का answer मैं next video जो update करूँगा उसमें release करूँगा और friends किसी question में कोई doubt लगे तो मुझे comment करके ज़रूर बताना तो मिलते हैं friends next video में